मित्रों वंदे मातरम, जय हिंद, नमस्कार। मैं हूं Anil Yadav, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel Guruji study adda पर। मित्रों आज के वीडियो में हम लोग अध्ययन करेंगे समावेशी शिक्षा किसे कहते हैं, इसका अर्थ क्या है, परिभाषा क्या है, समावेशी शिक्षा की आवश्यकता क्यों पड़ी, इसके बारे में इस वीडियो में विस्तार से हम लोग अध्ययन करेंगे। क्योंकि मित्रों आपके exam UP TET, CTET, deled semester और बीएड सेमेस्टर में हर बार यहां से एक क्वेश्चन जरूर पूछे जाते हैं। तो मित्रों वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। तो चलिए मित्रों हम सबसे पहले बात करते हैं समावेशी शिक्षा किसे कहते हैं। तो मित्रों समावेशी शिक्षा ऐसी शिक्षा व्यवस्था को कहते हैं जिस शिक्षा व्यवस्था में विशिष्ट क्षमता वाले बालक, अब हम बात करते हैं विशिष्ट क्षमता वाले बालक किसे कहते हैं। ऐसे बालक जो कि कम अपाहिज बालक हैं, ऐसे बालक जो कि कम विकलांग बालक हैं, कम दिव्यांग बालक हैं, ऐसे बालक जो मंद बुद्धि के बालक हैं, ऐसे बालक जो शारीरिक रूप से अक्षम बालक हैं, ऐसे बालक जो अधिगम अक्षमता वाले बालक हैं। ऐसे बालकों के साथ जब हम सामान्य बालक, सामान्य बालक अब हम बात करते हैं किसे कहते हैं, सामान्य बालक हम उसे कहते हैं मित्रों जो बालक शारीरिक रूप से बिल्कुल फिट बालक है, मानसिक रूप से स्वस्थ बालक है, बिल्कुल ठीक ठाक बालक है, यानी कि विशिष्ट क्षमता वाले बालक प्लस सामान्य बालकों को एक ही कक्षा में बैठाकर, एक ही विद्यालय में बैठाकर, एक ही चार दीवारे के अंदर बैठाकर, एक ही शिक्षक के द्वारा एक ही पाठ्यक्रम को पढ़ाया जाता है, सबको एक साथ पढ़ाया जाता है। तो ऐसी शिक्षा व्यवस्था को हम समावेशी शिक्षा कहते हैं। अब हम बात करें मित्रों समावेशी शिक्षा का सूत्र क्या हुआ, तो मित्रों ध्यान दीजिए, विशिष्ट क्षमता प्लस सामान्य बालक, यानी कि विशिष्ट क्षमता वाले बालक प्लस सामान्य बालक इक्वल टू बराबर समावेशी शिक्षा कहते हैं। यह समावेशी शिक्षा का सूत्र है जो कि आपको दिखाई दे रहा है। चलिए मित्रों हम बात करते हैं समावेशी शिक्षा की शुरुआत कहाँ से हुई। तो समावेशी शिक्षा की शुरुआत अमेरिका और कनाडा से माना जाता है। अब हम मित्रों बात करते हैं समावेशी शिक्षा के अंतर्गत जो शारीरिक रूप से विकलांग बालक हैं, इनके बालकों को कितने रूप से हम वर्गीकृत कर सकते हैं। तो मित्रों शारीरिक रूप से विकलांग बालकों को हम चार प्रकार से वर्गीकृत कर सकते हैं: दृष्टिबाधित बालक, अस्थिबाधित बालक, श्रवण बाधित बालक और वाक दोष। अब मित्रों हम बात करते हैं जो समावेशी शिक्षा व्यवस्था है जिसमें कि सामान्य बालक और विशिष्ट क्षमता वाले बालक बैठ रहे हैं। तो मित्रों हम पूर्ण रूप से दृष्टिबाधित बालक को तो बैठा नहीं सकते हैं, यानी कि जो आंशिक रूप से दृष्टिबाधित बालक है, आंशिक रूप से दृष्टिबाधित बालक है या एवरेज रूप से दृष्टिबाधित बालक है, ऐसे बालकों को हम चश्मे की सहायता देकर उनको हम समावेशी शिक्षा में बैठाकर उनकी अक्षमता को दूर करके समावेशी शिक्षा यानी समावेशी कक्षा का संचालन हम कर सकते हैं। अस्थिबाधित बालक, कुछ मित्रों अस्थिबाधित बालक हैं जो विकलांग बालक हैं, ऐसे बालकों को हम कुछ अतिरिक्त सहायता देकर, यानी कि कुछ ऐसा यंत्र देकर जो चलने फिरने लायक हो, सामान्य बालकों के साथ बैठने लायक हो, ऐसे बालकों को अतिरिक्त सुविधाएं देकर हम उनके दोषों को दूर करके सामान्य बालकों के साथ बैठाकर समावेशी शिक्षा का संचालन कर सकते हैं। अब मित्रों हम बात करते हैं अस्थिबाधित हो गया, दृष्टिबाधित हो गया, श्रवण दोष। श्रवण दोष का मतलब है कि मित्रों कुछ ऐसे बालक जिनको कम सुनाई देता हो, या उनको हम कक्षा में आगे बैठा लें, या उनको हम सुनाई देने वाली मशीन दे दें, तो ऐसे बालकों को समावेशी शिक्षा में हम लोग सम्मिलित कर सकते हैं। और मित्रों कुछ ऐसे बालक हैं जिनका वाक दोष, वाक का मतलब होता है, मतलब वाक का मतलब होता है बोलने में समस्या उत्पन्न होती है। कुछ बच्चे बच्चे तुतलाते हैं या बोलने में जो बच्चों को समस्या होती है, ऐसे बालकों को भी हम समावेशी शिक्षा व्यवस्था के अंतर्गत शिक्षा देते हैं। समावेशी शिक्षा के अंतर्गत विशिष्ट क्षमता वाले बालक प्लस सामान्य बालकों को एक साथ बैठाकर पढ़ाते हैं। अब हम मित्रों बात करते हैं कि समावेशी शिक्षा की आवश्यकता क्यों पड़ी। देखिए मित्रों, पहले एकीकृत शिक्षा व्यवस्था थी जिससे मित्रों सभी बच्चों को कैटेगराइज कर दिया गया था, यानी कि जो विकलांग बालक है उनको सबको एक साथ बैठा दिया जाता था, जो कि कुछ मित्रों जो सामान्य बालक थे उनको एक साथ बैठा दिया जाता था, और मित्रों जो तीव्र बुद्धि बालक वाले बालक थे उनको अलग अलग कैटेगरी में बांट दिया जाता था। तो मित्रों इससे यह हुई कि जो विकलांग बालक है, जो कम विकलांग बालक हैं, जो मंद बुद्धि के बालक हैं, जो तीव्र बुद्धि के बालक हैं, उनके अंदर कुंठा की भावना उत्पन्न होने लगी कि हमको क्यों अलग बैठाया जा रहा है, क्योंकि इससे सामाजिकता थोड़ी थोड़ी दूर होने लगी। तो मित्रों अमेरिकियों ने, या हम कह लें कि जहां पश्चिमी देशों से शुरुआत हुई है समावेशी शिक्षा व्यवस्था की, तो उन्होंने अध्ययन किया और यह पाया कि जब सभी बालकों को एक साथ बैठाकर हम लोग एक ही शिक्षा, एक ही एक ही शिक्षा व्यवस्था के अंतर्गत, यानी कि एक ही शिक्षक के द्वारा बैठाकर पढ़ाते हैं, तो उनमें सामाजिकता की भावना का विकास होता है और जो अलग से कुंठा उनके अंदर होती है कि हम ऐसा क्यों नहीं कर सकते हैं, वह भी दूर हो जाएगी। अब मित्रों हम बात करते हैं कुछ ऐसे बालक होते हैं जो पूरी तरह से विकलांग दिव्यांग बालक है, तो इनके लिए अलग से शिक्षा व्यवस्था होती है, ब्रेल लिपि होती है, अन्य सहायता होती है, जो कि पूर्ण रूप से विकलांग दिव्यांग बालक होते हैं। लेकिन मित्रों जो आंशिक रूप से विशिष्ट क्षमता वाले बालक होते हैं, ऐसे बालकों को सामान्य बालकों के साथ बैठाकर हम समावेशी शिक्षा प्रदान कर सकते हैं। अब मित्रों हम बात करते हैं समावेशी शिक्षा के उद्देश्य क्या होने चाहिए। समावेशी शिक्षा का मित्रों उद्देश्य होना चाहिए कि जो बच्चे हो उनमें समा उनमें एक दूसरे के प्रति सहानुभूति, प्रेम, व्यवहार, यानी कि सामाजिकता की भावना का विकास किया जाए। और मित्रों समावेशी शिक्षा के अंतर्गत मुख्य उद्देश्य यह होना चाहिए कि जो शिक्षक होता है वह विशिष्ट क्षमता वाले बालकों की पहचान करे, उनकी समस्याओं को दूर करे। और मित्रों जिस बालक का घर विद्यालय से बहुत दूर है, ऐसे बालकों को लाया जाए, यानी कि छात्रावास की व्यवस्था की जाए। तो मित्रों यह था मिला जुलाकर समावेशी शिक्षा किसे कहते हैं, आवश्यकता क्या है, अर्थ क्या है, परिभाषा क्या है।
और मित्रों, समावेशी शिक्षा के अंतर्गत जाति, धर्म, लिंग भेदभाव के आधार पर शिक्षा प्रदान न की जाए। एनसीईआरटी भी वही कहता है, किसी भी बच्चों के साथ जाति, धर्म, लिंग भेदभाव के बिना शिक्षा जो प्रदान की जाती है, ऐसी शिक्षा व्यवस्था को हम समावेशी शिक्षा कहते हैं। चाहे अनुसूचित जनजाति का बच्चा हो, चाहे जनजाति का बच्चा हो, चाहे पिछड़े वर्ग का बालक हो, सभी बालकों को एक साथ एक ही शिक्षा व्यवस्था के अंतर्गत, एक ही पाठ्यक्रम के द्वारा, एक ही शिक्षक के द्वारा, एक ही चहरदीवारी के अंतर्गत एक ही विद्यालय में शिक्षा प्रदान करना ही समावेशी शिक्षा व्यवस्था कहलाता है। तो मित्रों, ये थी समावेशी शिक्षा। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब कीजिएगा। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।